नमस्कार स्वागत है आई आप सिंदी के एक धमाकेदार इन्फॉर्मेटिव वीडियो में दोस्तो सेवी का नियू रिपोर्ट दोजर चौबिस आ चुका है जो की FNO ट्रेडिंग के उपर है अब इस FNO ट्रेडिंग में काफी सौकिंग नंबर्स हैं जो की सेवी ने पेस किय है और यह रिपोर्ट जो है न वह आपको 2022 से 2022 से लेके 2024 तक का रिपोर्ट है ठीक है रिपोर्ट में सेवी ने सिधा-सिधा कहा है कि 93% जो इंडिवीजुवल है ना इंडिवीजुवल ट्रेडर्स लॉस मेकिंग है यानि लॉस कर रहा है ठीक है कि लिए जार समझ लिजिए यानि सेवी का जो सिंपल कहना है कि 93% इंडिवीजुवल ट्रेडर्स जो है वो लॉस कर रहा है और सिर्फ 7% प्रॉफिट कर रहा है ठीक है क्या है नंबर्स किस तरह का नंबर्स मैं सब आपको किलियर बताता हूँ और यह पैसा फिर जा कहा रहा है बतलब यह इंडिवीज लॉस कर रहे हैं तो प्रॉफिट कौन कर रहा है वो भी मैं बताऊंगा लॉस का डिस्ट्रिबियूसंस बताऊंगा कि कौन से ट्रेडर कितना लॉस कर रहा है देखो बड़े-बड़े ट्रेडर्स यहां पर दावा कर रहे हैं कि मैं यह करता हूँ मैं वो करता हूँ मैं आप किस category में है, 93 वाले में या 7 वाले में, कमेंट करके बताईएगा, लेकिन पूरी वीडियो देखने के बाद, तो सबसे पहले मैं आप लोगों को सेवी का कुछ points बता देता हूँ, कि सेवी ने क्या बताया है इस losses के बारे में, ठीक है, आपको वीडियो को पूरा देखना है और like कर देना है, दोस्तों सबसे पहला point से भी जो बता रहा है, वो उसका कहना है, कि FI 2022 से FI 2024 के बीच में, 91.1%, 91.1% individual, मतलब retail, retail की बात कर रहा हूँ, retail trader, ठीक है, यह जो retail trader है, जो उसका quantity आप अगर counting करोगे, तो 73 lakh होता है, ठीक है, 91.1% retail trader, जो की 73 lakh traders है, यह FNO segment में, ठीक है, loss phase किया है, और यह loss जो है, लगवाग 1.20 lakh, ठीक है, यह loss किया है, मैं आपको के लिए समझाता हूँ, तरह सराल अंदाज में, देखो, इंडिया में, यह जो 73 lakh trader है, 2022 से 2024, यानि दो साल के दर्मियान, 73 lakh FNO segment में, हर एक बंदा average 1.20 lakh, यानि लगवाग 7 lakh रुफे है, पर बंदा loss किया है, पिछले दो साल में FNO trading करके, यह saving का report का पहला point है, ठीक है, पहला point, दूसरा point मैं आपको समझाता हूँ, तरह ध्यान से समझेगा, अगर आप ध्यान से समझोगे, तो आपके दिमाग में यह calculation अच्छे से बैठ जाएगा, और आपकी क्या गलतियां है न, वो भी आपको पता चलेगा, देखो, अब यहाँ पहले, दूसरा point आप ध्यान से समझना, 1.13 करोर, ठीक है, 1.13 करोर, यूनिक ट्रेडर, यूनिक ट्रेडर, ठीक है, इसका जो combine loss है, loss इसमें transaction, सब charges include है, यह है लगबग 1.81 लाख करोर, यहाँ पे आप ध्यान से समझना, कि 1.13 लाख यूनिक ट्रेडर, जो loss किया है, पिछले दो सालों में, वो है 1.81 लाख करोर का, यानि लगबग 2.00 करोर, पिछले दो सालों में, इंडिया के यूनिक ट्रेडर्स ने loss कर दिया है, 1.13 लाख करोर, पिछले दो सालों में loss किया है, जिसमें 75,000 करोर, 75,000 करोर, सिर्फ 2024 में loss हुआ है, है ना shocking, से भी कर तीसरा पॉइंट भी समझ लो, फिर मैं समझाओंगा आपको कि ये पैसा जाक आ रहा है, ठीक है, देखो, तीसरा पॉइंट में ये कह रहा है, कि टॉप के 3, टॉप 3.5 यानि कि 3.5 परसेंट जो लॉस मेकर है, लॉस मेकर, ठीक है, ये जो है, 4 लाक की quantity में आते हैं, इनका लॉस 28 लाक है, इस में से टॉप 3.5, ठीक है, टॉप 3.5 परसेंट, जो कि 4 लाक ट्रेडर है, वो 28 लाक लोस कर चुका है, 28 लाक, यानि कि ये जो 4 लाक ट्रेडर है, पर ट्रेडर 28 लाग का लॉस है पिछले दो सालों में दोस्तों ये रिपोर्ट देखने के बाद आपकी दिमाग में एक सवाल आ गया होगा कि सारा प्रॉफिट गया कहां कौन पैसा लेके जा रहा है पैसा आखिर बना कौन रहा है तो चलिए ये भी पॉइंट हम लोग सेवी के दोरा दिया गया रिपोर्ट में समझते हैं सेवी कहती है कि 7.2% FNO ट्रेडर तीन सालों में प्रॉफिट बनाया है ठीक है तीन सालों में सिर्फ 7.2% FNO ट्रेडर पैसा बनाया है जिसमें सिर्फ एक परसेंट जिसमें से सिर्फ एक परसेंट ट्रेडर्स का profit जो है न वो एक लाक या उससे ज़्यादा है transactions, taxes वगेरा देने के बाद यानि 7% में से सिर्फ एक परसेंट ही है जिसका profit एक लाक से उपर हुआ है पिछले तीन सालों में भाई ये भी काफी इंट्रेस्टिंग है मतलब लॉस तो कर रहा है 28-28 लाक एक-एक बंदा और प्रॉफिट कर रहा है सिर्फ एक परसेंट वो भी एक लाक या उससे जायदा थोड़ा उससे जायदा है न तो कहोगे भाई और पैसा कहां जा रहा है तो यहां पर एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग है एक ट्विस्ट है कि FPI आप लोगों को पता है FPI क्या होता है Foreign Portfolio Investor जो भी है उन्होंने FY24 में 28,000 करोर का ग्रॉस प्रॉफिट किया है FNO में भाई FNO में ठीक है और साथ ही प्रोप्रेटरी ट्रेडर जो होते हैं वो भी 33,000 करोर का प्रॉफिट बनाया है FNO में यानि सिंपल भासा में मैं आपको समझा दू कि इस रिपोर्ट से किलियर पता चल जाता है कि जो लोग प्रोफेस्नल एल्गोरिद्मिक यानि कि एक स्ट्रेटिजी के अनुसार एक अपना तरीका के साथ ट्रेडिंग कर रहे हैं वो गेम पलट कर रखे हैं पिछले तीन सालों से और पैसा बना रहे हैं जबकि इंडिभीजूल ट्रेडर ने ज़्यादा तर तो लॉसी फेस किया है ठीक है? अब आपको ये समझना है distribution of losses मतलब distribution distribution of losses फ्रोवसा interesting data है इसको आप समझे आपको मज़ा आएगा समझने में ध्यान देजिएगा सेवी का जो data है मैं उसी को decode कर रहा हूँ 10800 ठीक है? ट्रेडर जो है 10800 ट्रेडर FNO सेगमेंट में एक करोर या उससे ज़्यादा एभव एभव ठीक है? एक करोर या एभव loss किया है ध्यान से समझी हैगा 10800 पिछले तीन सालों में 10800 ट्रेडर जो है वो एक करोर या उसससे ज़्यादा का loss किया है ठीक है? जब की यहाँ पर ध्यान देना जबकि सिर्फ 2500 ट्रेडर जो है वो एक करोर या उससे ज्यादा का प्रॉफिट बनाया है यानि ध्यान से समझेगा 10,800 ट्रेडर एक करोर या उससे ज्यादा का लॉस बनाया लेकिन प्रॉफिट सिर्फ 2500 ट्रेडर कर रहा है एक करोर या उससे ज्यादा काफी इंट्रेस्ट ध्यान से समझें दूसरा इंटरेस्टिंग क्या है देखो तॉप का जो 3.5 percent loss maker है ना loss maker loss makers तॉप का जो 3.5 loss maker जो total loss का उसके टोटल लॉस का लॉस मेकर्स ने टोटल जितना भी लॉस हुआ है उसका 55.3% ध्यान से समझेगा थोड़ा सा लेखने में 55.3% कंट्रीबूट किया है भाई यानि जितना लॉस हुआ है उसमें से टॉप का 3.5 लॉस मेकर है जो की 55.3% लॉस किया है और मैंने आपको पहले बताया कि यह लगवग 28 लाग का एवरेज है 28 लाग लॉस का एवरेज है पर हेड पर ट्रेडर समझ गये काफी इंट्रेस्टिंग है तो आप लोगों को थोड़ा ध्यान से समझना चाहिए यहां पे एक चीज और सेवी ने मैंसन किय किया है future versus option trading देखो सेवी की research यहां पे यह बताती है कि option trading में losses 91.5% traders ने किया है जबकि futures contracts में losses 60% trader ने बेयर किया मतलब यहां पे option trading में loss का percent बहुत जादा है तो दोस्तों मैं आपको इस report के माध्यम से यह समझाना यह बताना यह जताना चाहता हूं कि F&O trading बहुत जादा र करके individual traders के लिए जिनको समझ में नहीं आता market के algorithm कैसे set करना है कैसे अपने trade को set करना है मेरा बस यही बेंती है कि आप एक smart investors बनो आप smart investors बनना चाहते हैं तो description में semku या आप stock का link दिया हुआ है किसी में भी अपना fresh dimate account open करके आप हमारे telegram से जोड़ सकते हैं जिसका link आपको comment box और description दोनों में मिलेगा तो एक smart investors बनिये और long term में पैसा बनाइए F&O में कुछ नहीं रखा है जैसा की CB का report है बाकि आप क्या कहते हैं इस report के बारे में comment section में comment जरूर करिएगा मिलता हूँ next video में thank you